A man and a boy carry a weight of 300 newton between them by means of uniform pole 2 meter long and weighing 100 newton. Where must the weight be placed so that the man may bear twice as much the weight of as that the boy? Actually है कि एक आदमी है और एक छोटा सा लड़का है, वो दोनों एक वेट को, जो वेट है 300 न्यूटन का, उसे ले जा रहे हैं। उसको एक रस्सी, मतलब सॉरी एक पोल जो एक खंभा है उसके द्वारा ले जा रहे हैं। खंभे की जो लंबाई है वो 2 मीटर है और जो उसका वजन है वो 100 न्यूटन है। तो पूछ रहा है कि वेट को कहाँ पर रखा जाए, वेट को कहाँ पर रखा जाए कि जो आदमी है वो बच्चे का दोगुना वेट बियर करे, मतलब कि बच्चे को कम वेट बियर करना पड़े और जो आदमी है उसको ज़्यादा वेट बियर करना पड़े। तो हमने क्या किया, माना कि जो बच्चा पास जो वेट है, जो लड़का वेट को सपोर्ट कर रहा है उसका माना वेट डब्लू है, तो जो आदमी वेट सपोर्ट करेगा उसका हो जाएगा टू डब्लू। ठीक है, देखिए हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे एक 300 न्यूटन का लोड यहाँ पर हमने रख दिया हुआ है और जो पोल का वेट है 100 न्यूटन का, वो पोल के जस्ट मिडिल में एक्ट करेगा। दोस्तों अगर कोई भी पोल हो या सीढ़ी हो, कुछ भी हो, अगर उसे कुछ वेट दिया है तो उसकी जो लंबाई है उसके जस्ट मिड में उसको हम एक्ट करते हुए मानते हैं। तो हमने ये माना कि 100 न्यूटन पर ये एक्ट कर, 100 न्यूटन का वेट इसके मिड पर, मतलब कि एक एक मीटर अगर इंड से लें तो एक एक मीटर पर एक्ट कर रहा है। वेट हमने कहीं पर रखा, इसकी दूरी एक तरफ से मान लीजिए बी से यक्स मीटर की दूरी पर है। दोस्तों जब बी से यक्स मीटर की दूरी पर है तो एस कितना हो जाएगा, दो माइनस यक्स पर। तो यही हमने यहाँ पर किया, फिगर में आपको दिखाया। अब क्या करेंगे, हमारे पास एक क्वेश्चन क्या है, sigma V equal to zero, तीन इक्वेशन हमने बताया था, sigma H equal to zero और sigma M equal to zero. दोस्तों हम इसी इक्वेशन का यूज करेंगे, आज कई बार करेंगे, आपको पता चल जाएगा कि ये तीनों इक्वेशन कितना इंपॉर्टेंट है। तो हमने क्या किया कि sigma V equal to zero, मतलब कि जो ऊर्ध्वाधर लोड लग रहे हैं उनका अलजेब्रिक सम हमने किया और वो जीरो के बराबर होना चाहिए अगर ये चीज़ साम्यावस्था में है तो। तो हमने क्या किया, जो अपवर्ड फोर्स लग रहा है उसको पॉजिटिव लिया और जो निगेटिव डाउनवर्ड फोर्स लग रहा है उसको निगेटिव लिया। तो हुआ क्या, मान लीजिए अपवर्ड फोर्स जो लग रहा है अगर इक्विलिब्रियम में है तो बराबर डाउनवर्ड फोर्स हो जाएगा आसानी से। तो देखिए अपवर्ड फोर्स कौन सा लग रहा है, जो बच्चे उसको संभाल रहे हैं, जैसे ये डब्लू हुआ और टू डब्लू हुआ, तो हमने इन दोनों को ऐड कर दिया और जो नीचे की तरफ लग रहे हैं उनको हमने ऐड किया, तो ये दोनों बराबर होने चाहिए तभी तो हमारा इक्विलिब्रियम बनेगा। तो 300 प्लस 100 न्यूटन, ये हो गया हमारा 400 न्यूटन। तो दोस्तों ये हो गया हमारा three W equal to four hundred तो जब W इक्वल टू किए तो आ गया one thirty three point three newton. तो जो बच्चे का वेट हो गया, जो बच्चा वेट सपोर्ट कर रहा है लड़का, वो हो गया हमारा one thirty three point three newton, और जो आदमी सपोर्ट कर रहा है वो हो गया हमारा इसका जस्ट डबल हो गया, ये हम मान सकते हैं। अब क्या करना है, हमको इसकी डिस्टेंस पता करनी है कि वेट का जो डिस्टेंस होगा कितना होगा। तो हम किसी भी एक तरफ से मोमेंट ले लेंगे, चाहे ए पॉइंट से ले लें चाहे बी पॉइंट से। अब उसी को हम सॉल्व करेंगे। हमने ए के अबाउट मोमेंट ले लिया। ए के अबाउट मोमेंट लेने से क्या होगा, ये वाला फोर्स जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये उसी पॉइंट से गुजर रहा है तो ये हमारा जीरो हो जाएगा। अब हमने जब मोमेंट लिया तो क्लॉकवाइज मोमेंट बराबर एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, हम यही करने वाले हैं। तो दोस्तों ये देखिए, जो टू डब्ल्यू फोर्स है ऊपर अपवर्ड लग रहा है, तो हमारा एंटी क्लॉकवाइज हुआ, तो हमने एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट पे ले लिया हुआ है। फोर्स हमारा टू डब्ल्यू है और डिस्टेंस क्या है हमारी टू मीटर, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस क्या है टू मीटर। तो दोस्तों हमने बताया कि जो मोमेंट होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो अभी हमारा फोर्स हुआ, ये हमारा डिस्टेंस हुआ। अब हमने क्या किया, बराबर का साइन लगाया और जो क्लॉकवाइज लग रहे हैं इनका हम अल्जेब्रिक सम किए, इनको हम ऐड कर दिए। तो पहले जो इधर लोड लग रहा है वो हंड्रेड न्यूटन लग रहा है और दूसरा लग रहा है थ्री हंड्रेड न्यूटन का। अगर हम थ्री हंड्रेड न्यूटन वाला मोमेंट लें तो कितना हो जाएगा, three hundred into multiply two minus x, इसकी डिस्टेंस हो गई two minus x plus hundred into distance कितना हो गया वन, तो हंड्रेड हमारा फोर्स वन मीटर डिस्टेंस हो गई। तो हमारा जो इक्वेशन बना अब इसे हम सॉल्व करेंगे। Two into two four W equal to आया three into six hundred minus three hundred x plus hundred. अब क्या किए हमने, जब डब्लू का वेट जो हमने डब्लू का मान निकाला था उसको हमने यहाँ पे रख दिया, four into one three three point three equal to six और हंड्रेड ऐड करेंगे तो हो जाएगा seven hundred minus three hundred x. अब क्या किया, जब हम इसको सॉल्व किए टोटल इस इक्वेशन को, तो एक्स इक्वल टू आया zero point five five x metre. मतलब कि हमको निकला कि जो ए से डिस्टेंस है, जो ए से हम दूरी रखे हैं ए वाला डिस्टेंस यक्स से, यक्स कितना हमारा आया zero point five five six, मतलब कि ये डिस्टेंस हमारी कितनी हो गई zero point five five six metre. इतनी दूरी पर हमको वेट को रखना है ताकि जो बच्चे, बच्चा जो है इसका डबल वेट करे और आदमी के पास इसका दुगना वेट बियर करे। ये हमारा क्वेश्चन हुआ।